नमस्कार बहुत स्वागत है आपका बिहारी नूज में मैं हूँ आपके साथ अभेवी साल जन्वरी का महीना शुरू हो चुका है कोरोना महामारी ने पूरे विश्व को तबाह करके रख दिया है ऐसे में लोगों को उम्मीद है कि नए साल में कुरोना महामारी से मुक्ति मिलेगी और हम सब की जिंदिगी एक बार फिर से पट्री पर लोटाएगी लंबे वक्त से लोग अपने घरों में बैठे बैठे परेशान हो चुके हैं और हर कोई अब बाहर निकल कर घूमना फिरना चाता है तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे भारत वर्स के कुछ ऐसे ही जगोहों के बारे में जहां जन्वरी माह में घूमना सही माना गया है और अधिकतर लोग जन्वरी माह में है इन जगों पर घूमने के लिए आते हैं सबसे पहले हम बात करते हैं पंड़ी के बारे में पंड़ी गोगा की राजधानी है जहांके सांस समुद्र टट और स्वादिष्ट समुद्री भोजन लोगों का ध्यान अकरसित करते हैं यहां प्राचीन वास्तु कला भी देखने को मिलती है दुनिया भर के सैलानी यहां घूमने के लिए आते हैं अब बात करते हैं जैसलमेर के बारे में रेगिस्तान से घिरा हुआ जैसलमेर भारत के खूबसूरत जगहों में से एक है यहां हवेलिया, किले और मंदिरों की भरमार है जो की बलुआ पत्थर से बने हुए है सर्दी में भी यहां की खूबसूरती काफी बढ़ जाती है सर्दियों में और खास करके जनवरी में यहां की खूबसूरती काफी ज़्यादा बढ़ जाती है अब बात करते हैं कोच्ची के बारे में कोच्ची भारत के सबसे खूबसूरत जगहों में से एक है यहां हर वर्स हजारों परेटक घूमने के लिए आते हैं जनवरी महीने में यहां काफी ज़्यादा संख्या में परेटक देश-विदेश से घूमने के लिए आते हैं अब बात करते हैं कचकरण के बारे में कच करण गुजरात में इस्तित है यहां गुजराती कल्चर की जलक देखने को मिलती है अगर आप गुजराती कल्चर को देखना चाहते हैं तो आपको कच करण जरूर जाना चाहिए दुनिया के सबसे बड़े नमत के रेगिस्तान में सुर्योदे और सुर्यास्त देखना बहुत ही शांदार अनुभव होता है सर्दियों में यहां परियटन के लिए जाना अच्छा समय माना गया है अब बात करते हैं महाबलीपूरम के बारे में महाबलीपूरम मंदिर सागर टट के किनारे बसा है अस्थलो के अउसेस इसकी भवेता को दर्शाते हैं इस मंदिर के स्थापना पल्ला और राजाओं ने की थी यहां भी जर्मडी माह में हजारों परियटक दर्शन करने के लिए आते हैं अब बात करते हैं एलेपी केरल राज्जी में स्थित है और कपल्स के बीच काफी ज़्यादा फेमस है यहां के बैक बोटर्स में मौझूद हाउस बोट में रोमांटिक पल बिताने का एक अलग ही अनुभव होता है यही कारण है कि शादी सुदा लोग यहां घूमने के लिए आते हैं अब बात करते हैं गोकर्न के बारे में करनाटक में इस्तित गोकर्न अपने खूबसूरत बीचों के लिए जाना जाता है यहां का बहतरिन प्रकृतिक माहौल परेटकों को खूब लुभाता है सर्दियों के मौसम में लोग यहां अकसर भूमने के लिए आते हैं तो यह कुछ ऐसे जगों के नाम है जहां अकसर लोग जनवरी महिने में घूमने के लिए जाते हैं अगर आप भी ऐसे स्थानों पर घूमने के लिए गए हैं तो आप अपना अनुभाओ हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बता सकते हैं तो अभी के लिए बस इतना ही बिहार के हर छोटी बरी खबरों से रूबरू रहने के लिए देखते रिए बिहारी न्यूज धन्नवाद